हेलो बच्चों, जैसा कि पिछले वीडियो में पॉलिनोमियल वाले में हम वादा किए थे कि अब पॉलिनोमियल के शून्यक पर आगे एक वीडियो बनाएँगे तो इस वीडियो में हम पॉलिनोमियल के शून्यक पर ही चर्चा करेंगे और उसको बताने की कोशिश करेंगे। ज़ीरो ऑफ़ पॉलिनोमियल, बहुपद का शून्यक होता क्या है? पहले वीडियो में हम बता चुके हैं कि पॉलिनोमियल बीजीय व्यंजक है, अलजेब्रिक एक्सपेंशन है, जिसमें के वेरिएबल होता है और कांस्टेंट भी होता है। तो वेरिएबल पर बात करो, एक्स वाई जेड पर। किसी भी पॉलिनोमियल में एक्स का वह मान जिस पर के पॉलिनोमियल शून्य हो जाता है, उसी को उस पॉलिनोमियल का ज़ीरो कहते हैं, शून्य कहते हैं। एक्स यानी वेरिएबल का वह मान जिस पर बहुपद शून्य हो जाए, उस मान को उस बहुपद का शून्य कहते हैं। समझ रहे होगे? फिर सुन लो। सपोज़ कर लो कि तुम्हारे पास एक बहुपद है two x square minus four, ये पी एक्स है तुम्हारे पास। अब देखो कि ये कितने पर शून्य हो रहा है, इसका वैल्यू निकालोगे कितना आएगा एक्स का, ये उतने पर ही शून्य होगा। या यूँ समझ लो, इससे इजी एक देते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस फोर है। अब बताओ, ये तो इजी हो गया, x square minus four, x का क्या मान इसमें हम रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा। At x equal to two ये जीरो हो रहा है, पॉलिनोमियल पी एक्स क्या हो रहा है हमारा, जीरो हो रहा है। तो x इक्वल टू टू पर ये पॉलिनोमियल जीरो हो गया, तो इस बहुपद का, इस पॉलिनोमियल का शून्यक एक शून्यक टू कहलाएगा। अब ये समझो कि क्या, एक तो पहले और भी बताना था, बताना ये चाहिए था कि एक घातीय बहुपद को शून्यक की संख्या एक होगी, द्विघातीय बहुपद को जितना घात होगा उसके शून्यक की संख्या उतनी ही होगी, त्रिघात के बहुपद को b x square plus c x plus d, इसके शून्यक की संख्या तीन होगी। सबसे पहले ये बात जान लेना था कि एक घातीय बहुपद है, लीनियर इक्वेशन है, तो उसके शून्यक की संख्या एक होगी, द्विघात बहुपद है तो उसके शून्यक की संख्या दो होगी, त्रिघात बहुपद है तो उसके शून्यक की संख्या तीन होगी। तो ये शून्यक की बात हो गई कि जितना घात उसको शून्यक उतना ही। तो अगर इस तरह से रहता पी एक्स हमारा X minus three, x minus three एक घातीय है, और इसमें हम तुमको पूछते कि x का क्या मान दें कि हमारा ये पॉलिनोमियल शून्य हो जाए, जीरो हो जाए, तो इजीली कह दोगे कि x का मान तीन देंगे सर तो जीरो आ जाएगा। तो इसमें x का वैल्यू तीन आया, ये एक x का वैल्यू इस बहुपद का शून्यक कहलाया, क्योंकि एक घातीय है तो एक शून्यक कहलाया। अब यहां पर आते हैं कि इसमें जब चूंकि द्विघात है, क्वाड्रेटिक है, तो x का तो दो मान आना चाहिए ऐसा, जो कि शून्यक होगा। दो शून्यक इसको मिलना है, क्योंकि द्विघात है तो दो शून्यक होना है। एक वैल्यू पर तुम बता दिए कि x का वैल्यू अगर हम टू दें तो टू देने से हमारा ये जीरो हो जाएगा, तो इसका एक जीरो एक शून्यक दो हुआ। दूसरा शून्यक क्या होगा, माइनस टू भी अगर हम देंगे, माइनस टू भी देंगे इसके स्थान पर, तो देख लो ये जीरो होने वाला है। माइनस दो का square is four, four minus four zero, तो माइनस टू पर भी ये पोलिनोमियल शून्य हो रहा है, तो इसका दो शून्यक हमारा टू एंड माइनस टू। यहां पर इसका तुमको शून्यक निकालने में दिक्कत हो रही होगी, तो इजी है, रूट में आएगा, चूंकि ये देख लो इस तरह से कि रूट टू जब इसका हम मान देंगे प्लस रूट टू, इसका स्क्वायर करेंगे तो टू आएगा, two into two four minus four zero, अब माइनस रूट टू दूसरा आएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो भी टू आ जाएगा, माइनस का स्क्वायर ऑलवेज पॉजिटिव हो जाता है। तो इसका जीरो, इसका शून्यक हमारा रूट टू और minus two, minus root two आया। इस root two and minus root two चूंकि ये क्वाड्रेटिक है तो इसको भी दो शून्यक होना था, इसका दो शून्यक यहाँ root two and minus root two हो गया। तुमको दिखा दिए कि इसका रूट टू का स्क्वायर करेंगे टू आएगा, two into two four minus four zero, यहाँ भी उसी तरह टू आएगा, two into two four minus four zero. तो इससे ये स्पष्ट हुआ कि एक्स का वह वैल्यू जिस पर पॉलिनोमियल शून्य हो जाता है उसे उस पॉलिनोमियल का शून्य कहते हैं, जीरो कहते हैं। अगर क्वाड्रेटिक है तो वो x के दो वैल्यू पर शून्य होगा, लीनियर है तो x के एक वैल्यू पर शून्य होगा, अगर क्यूबिक है तो x के तीन वैल्यू पर वो शून्य होगा। तो ये सभी वैल्यू x का वह वैल्यू, x का वह मान जिस पर कोई बहुपद शून्य हो जाता है उसे उस बहुपद का शून्य कहते हैं। क्लियर है? अब इसके बाद एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें कि शून्यकों का योगफल, शून्यकों के गुणनफल का फॉर्मूला होता है, सुने होंगे अल्फा बीटा गामा, ये सब शून्यक होता है, तो उस पर एक वीडियो और इसके बाद हम बनाने वाले हैं।